हेलो एवरीवन, एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel let's learn physical education पे। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि यूपी टीजीटी की वैकेंसीज आ चुकी हैं और जिसमें Physical Education सब्जेक्ट की वैकेंसीज भी है। तो अगर आपने अभी तक फॉर्म फिलअप नहीं किया है तो आज ही करें और साथ ही साथ यूके पीटीआई का पेपर भी होने वाला है और इन सभी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की Physical Education सब्जेक्ट से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज़ इन दिनों आपको हमारे चैनल पे प्रोवाइड की जा रही है। तो दोस्तों, अगर आपने अभी तक हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो आज ही कर लें, अभी कर लें और सब्सक्राइब करने के बाद बेल आइकॉन यानी घंटी का निशान जो है उसे दबाना बिल्कुल ना भूलें, ताकि नेक्स्ट मोस्ट इंपॉर्टेंट वीडियोस के अपलोड का नोटिफिकेशन आपको मिल सके और आप इन महत्वपूर्ण प्रश्नों को तैयार करके अपनी प्रिपरेशन कर सकें और इस वैकेंसी में सफलता हासिल कर सकें। यही हमारे चैनल का एकमात्र उद्देश्य है। जी हाँ दोस्तों, उन सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चन को हमने शामिल किया है जो कि एज it is exam में पूछ लिए जाते हैं और साथ ही साथ हम इन क्वेश्चन से रिलेटेड क्वेश्चंस को भी डिस्कस करते चलेंगे। तो शुरू करते हैं क्वेश्चन नंबर वन से। मांसपेशी गतिविधि जो होती है वो पूर्ण रूप से निर्भर करती है और बता दें यहाँ पे आपको करेक्ट आंसर क्या है, तंत्रिका यानी कि नाड़ी और रक्त की आपूर्ति पर। जी हाँ दोस्तों, बात की जा रही है मांसपेशीय गतिविधियों की यानी मसल्स एक्टिविटीज की। तो ये पूरी तरह से डिपेंड करता है कि टाइप्स ऑफ मसल यानी किस टाइप की मसल्स हैं। थ्री टाइप्स की मसल्स होती हैं। एक होती हैं वॉलेंट्री जिनको स्केलेटल मसल बोलते हैं, दूसरी होती हैं इनवॉलेंट्री जिनको नॉन स्केलेटल मसल या स्मूथ मसल्स बोलते हैं, और तीसरी होती है कार्डियक मसल। तो जो वॉलेंट्री होती हैं वो ऐच्छिक मांसपेशियां होती हैं जिनको हम अपनी इच्छा अनुसार मूव कर सकते हैं, और जो अनैच्छिक होती हैं जिनको हम नहीं मूव कर सकते हैं, और कार्डियक मसल्स जो हृदय में पाई जाती हैं। तो ये मांसपेशी गतिविधियां इस पे डिपेंड करेंगी सबसे पहले कि वो किस प्रकार की मांसपेशियां हैं वहाँ पे वर्क कर रही हैं, और दूसरा रक्त की आपूर्ति पर, क्योंकि रक्त के थ्रू जो है, ब्लड के थ्रू ऑक्सीजन की सप्लाई जो है वो मांसपेशियों को मिलती है और वो कार्य करती हैं। तो ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। Let's move to next question. Aerobic और एनारोबिक सहन क्षमता की आवश्यकता व्यक्ति की किस जरूरत के ऊपर निर्भर है? अब इस क्वेश्चन में पूछा जा रहा है कि एरोबिक और एनारोबिक जो है वो किस चीज पे डिपेंड करता है, तो आपको बता देते हैं करेक्ट आंसर चुने हुए खेल पर, क्योंकि स्पोर्ट्स के अकॉर्डिंग ही हम कह सकते हैं कि उस पर्टिकुलर स्पोर्ट्स में ज़्यादा ऑक्सीजन की आवश्यकता है या मतलब काफ़ी देर देर तक ऑक्सीजन की सप्लाई की ज़रूरत है तो हम उन्हें एरोबिक कहते हैं, और अगर कम समय के लिए ऑक्सीजन की सप्लाई की ज़रूरत होती है तो उन्हें हम एनारोबिक कहते हैं। लाइक स्प्रिंट रेसेस जो होते हैं उनमें काफ़ी कम समय के लिए होती है ऑक्सीजन की आवश्यकता, तो उन्हें हम एनारोबिक में रख सकते हैं। और एरोबिक यानी लॉन्ग डिस्टेंस रनिंग वाले जो होते हैं एथलीट्स, उनको जो है काफ़ी देर तक ऑक्सीजन की सप्लाई की जरूरत होती है तो वो एरोबिक में आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मस्तिष्क या दिमाग के बस जीवित रहने के लिए ऊर्जा की खपत कैलोरी प्रति मिनट होती है, तो कितनी होती है? 0.18 कैलोरी। फ्रेंड्स, आज के सीरीज में हमने फिजियोलॉजी और एनाटॉमी से रिलेटेड महत्वपूर्ण क्वेश्चंस को शामिल किया है, तो वीडियो को पूरा पूरा और लास्ट तक जरूर देखें। नेक्स्ट क्वेश्चन, सही तरीके से वार्मिंग अप और कूलिंग डाउन व्यायाम खिलाड़ी की मदद करते हैं, और सही आंसर आपने गेस कर लिया होगा कि चोटों से बचाने में और प्रदर्शन को बढ़ाने में। सभी को पता है कि किसी भी पर्टिकुलर स्पोर्ट्स या मेन स्किल को परफॉर्म करने से पहले हमें अपने बॉडी को वार्म अप करने की ज़रूरत होती है और मेन स्किल को परफॉर्म करने के बाद कूलिंग डाउन की ज़रूरत भी होती है, ताकि हम इंजरीज से बच सकें, यानी चोटों से बचाने के लिए, और दूसरा प्रदर्शन को बढ़ाने के लिए या बेस्ट लेवल ऑफ परफॉर्मेंस को अचीव करने के लिए हमें वार्मिंग अप और कूलिंग डाउन की आवश्यकता होती है। Let's move to next question. एक लीटर रक्त में ऑक्सीजन, ऑक्सीजन गैस की कितनी मात्रा घुल जाती है? तो क्या है करेक्ट आंसर यहाँ पे? The correct answer is option number one, that is 206 cc. Next question, आराम की स्थिति में सांस के रूप में ली गई हवा की एक मिनट में कितनी मात्रा मनुष्यों में होती है? तो यहाँ पे जो करेक्ट आंसर है वो क्या है? 3 टू 5 लीटर। पहले क्वेश्चन को ध्यान से समझिए कि जब कोई भी इंडिविजुअल जो होता है वो आराम की स्थिति में होता है तो एक मिनट में उसके द्वारा हवा की कितनी मात्रा अंदर ली जाती है, तो इसे हम टाइडल वॉल्यूम के नाम से भी जानते हैं, जो कि 3 टू 5 लीटर होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, तेजी से झटकने वाली, फ्रेंड्स यहाँ पे थोड़ा क्वेश्चन में मिस्टेक हो गई है इसलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर मूव करते हैं। जो वेन्स लिवर का डीऑक्सीजनेटेड ब्लड, क्वेश्चन को ध्यान से पढ़िए, पूछा जा रहा है कि जो वो कौन सी वेन्स होती हैं जो कि लिवर का जो डीऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है, यानी बात की जा रही है ऑक्सीजन रहित ब्लड को इंफीरियर वेना कावा की ओर ले जाती हैं, वो कौन सी वेन्स कहलाती हैं? तो जब लिवर की बात की जा रही है तो वहाँ पे कौन सा टर्म यूज होगा? हिपैटिक। और रीनल जो होता है वो किडनी के लिए यूज होता है और गैस्ट्रिक जो होता है वो स्टमक के लिए यूज होता है। तो करेक्ट आंसर आपको यहाँ पे बता देते हैं हिपैटिक। और अब क्वेश्चन को अच्छे से समझ लेते हैं। क्वेश्चन में पूछा गया है कि जो वेन्स, वेन्स का जो काम होता है, ये वेन्स वो ब्लड वेसल्स होती हैं जो हमारे शरीर से अशुद्ध रक्त यानी ऑक्सीजन रहित रक्त यानी डीऑक्सीजनेटेड ब्लड को कलेक्ट करती हैं और हार्ट तक वापस पहुंचाती हैं और फिर वहां से लंग्स को सप्लाई किया जाता है और फिर इसको पुनः हार्ट में लिया जाता है और इस तरह से ये सीक्वेंस चलता रहता है। तो यहाँ पे बात की जा रही है कि जो लिवर का डीऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है वो इंफीरियर वेना कावा की ओर ले जाती है, वो कौन सी वेन्स कहलाती हैं? तो वो हेपेटिक वेन्स कहलाती हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, शरीर रचना विज्ञान की भाषा में हृदय की मांसपेशी को क्या कहते हैं? और बात की जा रही है यहाँ पे कार्डियक मसल्स की, और कार्डियक मसल का नाम लेते ही आपको समझ में आ गया होगा मायोकार्डियम। साथ ही साथ आपको ये पता होना चाहिए कि जो हृदय की संरचना होती है वो तीन मुख्य परतों से मिलकर बनी होती है। सबसे ऊपरी परत को एपिकार्डियम कहते हैं, बीच वाली परत को मायोकार्डियम और सबसे अंदरूनी परत को हम यानी इंटरनल लेयर को एंडोकार्डियम के नाम से जानते हैं। Let's move to next question. यदि गंभीर चोट की देखभाल में क्रायोथेरेपी का उपयोग होता है तो सबसे पहला प्राथमिक लाभ क्या होता है? क्वेश्चन को ध्यान से समझिए कि अगर क्रायोथेरेपी यूज किया जा रहा है या मोस्ट प्रोबेबली आपको पता है कि जब इंजरीज होती हैं तो प्राइस का यूज़ हम करते हैं फर्स्ट ऑफ ऑल, तो उसमें भी आइस का यूज़ होता है, बर्फ़ का यूज़ होता है, तो उसका सबसे पहला इफेक्ट हमारे बॉडी पे या इंजर्ड एथलीट पे क्या पड़ता है? और करेक्ट आंसर क्या है यहाँ पे? सेल मेटाबॉलिज्म जो है वो कम हो जाता है क्रायोथेरेपी के उपयोग से। नेक्स्ट क्वेश्चन, एकमात्र जीवित कोशिका जिसको ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती है। तो निम्न एग्जाम्पल में से आपको बताना है कि इन चारों में से किसको एक ऐसा है जिसको ऑक्सीजन की आवश्यकता नहीं होती, यानी कि यहाँ पे बात की जा रही है एनेरोबिक बैक्टीरिया की। एनेरोबिक, एरोबिक मीन्स क्या होता है फ्रेंड्स? ऑक्सीजन की आवश्यकता होती है, और एनेरोबिक मतलब होता है ऑक्सीजन की आवश्यकता जहाँ पे नहीं होती है। तो ये करेक्ट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मायोग्लोबिन नहीं पाया जाता, तो निम्न में से किसमें मायोग्लोबिन नहीं पाया जाता? कोमल मांसपेशियों में। आपको बता दें कि जो मायोग्लोबिन है वो मांसपेशियों में पाया जाने वाला प्रोटीन है, एक प्रकार का प्रोटीन है जो कि मसल्स में पाया जाता है, और iron and sorry myoglobin is iron and oxygen binding protein of skeletal muscle and that helps to supply oxygen to the muscles. ये ऑक्सीजन प्रोवाइड करता है मसल सेल्स को। तो यहाँ पे निम्न में से किसमें नहीं पाया जाता पूछा जा रहा है, तो कोमल मांसपेशियों में मायोग्लोबिन नहीं पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, अगर एक व्यक्ति को सार्वभौमिक रक्तदाता माना जाता है तो उस व्यक्ति का संबंध किस रक्त समूह से है? यानी सीधे सीधे बात की जा रही है कि यूनिवर्सल ब्लड डोनर कौन सा है। And what is correct answer here? O. Blood group O वाले जो इंडिविजुअल्स होते हैं वो किसी भी ब्लड ग्रुप वाले को, ए वाले को, बी वाले को या ए बी वाले को, किसी को भी अपना ब्लड दे सकते हैं। और साथ ही साथ जो ए बी होते हैं इनको यूनिवर्सल रेसिपिएंट के नाम से जाना जाता है, यानी ये किसी भी इंडिविजुअल का ब्लड ग्रुप ले सकते हैं, यानी ए, बी या ओ किसी का भी ब्लड ले सकते हैं। तो ये सभी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस आपको एग्जाम में पूछे जाते हैं, तो वीडियो को पूरा पूरा और लास्ट तक जरूर देखिए। स्टार्च को माल्टोज और ग्लूकोज में तोड़ने वाले पाचक एंजाइम को किस नाम से जाना जाता है? And the correct answer is amylase. बात कर लेते हैं एमाइलेज की, जो कि सलाइवा में पाया जाता है और माउथ में सिक्रीट होता है। और इसका मेन फंक्शन क्या होता है? देखिए फ्रेंड्स, फंक्शन यानी कि पहले बताया गया है कि स्टार्च को, स्टार्च एक प्रकार का पॉलीसेकेराइड कार्बोहाइड्रेट होता है और आपको पता है कि माउथ में एमाइलेज एंजाइम स्टार्च का पार्शियल डाइजेशन करता है। पार्शियल डाइजेशन करता है मतलब उसको डाइसेकेराइड्स में तोड़ देता है, यानी माल्टोज और ग्लूकोज में तोड़ देता है। और जो इसका जो इसकी जो मोनो यूनिट्स होती हैं स्टार्च की, वो होती हैं glucose plus glucose plus glucose. यानी कि अगर पूर्णतः पाचन हो रहा होता है जो कि स्मॉल इंटेस्टाइन में होता है, तो स्टार्च जो है वो माल्टोज और ग्लूकोज से फिर फाइनली ग्लूकोज यूनिट्स में टूट जाता है। लेकिन एमाइलेज एंजाइम की बात की जा रही है जो कि माउथ में पाया जाता है, तो वो पार्शियल डाइजेशन ही सिर्फ करता है और स्टार्च को माल्टोज और ग्लूकोज में ही तोड़ता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हिपेरिन का प्रयोग चिकित्सीय रूप में किसके विलंब या डिले के लिए होता है? तो बात की जा रही है हिपेरिन की और करेक्ट आंसर क्या है? रक्त के पतला होने में इसका उपयोग होता है। और हिपेरिन के बारे में आपको पता होना चाहिए कि ये एक प्रकार का एंटीकोआगुलेंट होता है जो कि हमारे बॉडी में पाया जाता है। फ्रेंड्स, आप सभी को पता है कि जैसे हमें कोई इंजरीज हो जाती है तो ब्लीडिंग होने लगती है और कुछ ही समय के बाद जो है अपने आप ब्लीडिंग स्टॉप हो जाती है। तो वो क्यों हो जाती है? क्योंकि जो प्लेटलेट्स होती हैं वो रक्त का थक्का जमा देती हैं या क्लॉटिंग या कोआगुलेशन कर देती हैं। लेकिन आप ये सोचिए कि वही ब्लड जो है हमारे बॉडी में पूरे टाइम सर्कुलेट होता रहता है और उसकी उसकी क्लॉटिंग नहीं होती या थक्का नहीं जमता है। तो वो क्यों नहीं होता है ऐसा? तो वो उसकी जो वजह है वो हिपेरिन ही है। हिपेरिन ही है जो एंटीकोआगुलेंट की तरह काम करता है और ब्लड को जमने से हमारे शरीर के अंदर रोकता है। Okay, I hope it is clear to you all. बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की सीरीज है, वीडियो को पूरा पूरा और लास्ट तक जरूर देखें। एटीपी को पुनः पैदा करने की प्रक्रिया में कौन सा एंजाइम भाग लेता है? तो क्रिएटिन फॉस्फेटे फॉस्फोकाइनेज जो होता है वो एटीपी को पुनः पैदा करने की प्रक्रिया में भाग लेता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन से तौर तरीकों में टिश्यूज में सबसे अधिक गहराई से प्रवेश करने की क्षमता होती है? और जहां पे बात की जाती है टिश्यूज में अधिक गहराई से प्रवेश करने की, तो वहां पे शॉर्ट वेव डायथर्मी अप्लाई होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सी स्थिति विपरीत संकेत देती है पैराफिन बाथ के प्रयोग के लिए? और क्वेश्चन को ध्यान से समझिए, पहले पूछा जा रहा है कि किस स्थिति, जो कौन सी ऐसी स्थिति है जो कि बताती है कि पैराफिन बाथ का प्रयोग किया जाना है या नहीं किया जाना है, या स्पेशली विपरीत संकेत यानी कि नहीं किया जाना है देती है। तो त्वचा की स्थिति, त्वचा की स्थिति ही बताती है कि पैराफिन बाथ का यूज होगा या नहीं होगा, क्योंकि कई बार क्या होता है कि कुछ इंडिविजुअल्स की जो स्किन होती है या त्वचा होती है वो सेंसिटिव होती है और उन पैराफिन वैक्स का प्रयोग करने से उनको कुछ allergies like heat rashes, red bumps, ये सब प्रॉब्लम हो सकती है। तो यहाँ पे सही आंसर जो है वो त्वचा की स्थिति पे ये डिपेंड करेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, यदि एक मांसपेशी जोरदार व्यायाम के बाद घायल हो जाती है तो व्यक्ति को कितने समय के पश्चात दोबारा व्यायाम करना चाहिए? बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, सभी एग्जाम में पूछ लिया जाता है और आपको पता होना चाहिए। 48 आवर्स के बाद ही दोबारा व्यायाम करना चाहिए अगर मांसपेशी घायल हो चुकी है तो। नेक्स्ट क्वेश्चन, व्यक्ति रंग पहचानने की समस्या से पीड़ित अधिकतर किन दो रंगों में अंतर स्पष्ट नहीं कर पाते हैं? तो लाल और हरा। आपको मालूम है फ्रेंड्स कि कलर ब्लाइंडनेस में इंडिविजुअल्स को लाल और हरे रंग में फर्क समझ में नहीं आता है।
और दूसरा जो एक इसी से रिलेटेड क्वेश्चन पूछा जाता है कि हीमोफीलिया में क्या होता है, तो हीमोफीलिया से पीड़ित व्यक्तियों में जो ब्लड ब्लीडिंग जब इंजर्ड हो जाते हैं वो, तो ब्लीडिंग देर से रुकती है या काफ़ी समय तक ब्लीडिंग बनी रहती है, ब्लड की क्लॉटिंग देर से होती है, उसे हम हीमोफीलिया के नाम से जानते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, रक्त ऑक्सीजन युक्त होता है तो कहाँ होता है? फेफड़ों में, सभी को पता है। फ्रेंड्स, हमारे चैनल पे लगातार आपको इसी तरह के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन की सीरीज प्रोवाइड की जाएगी और डेली हम अपलोड करते हैं ताकि जल्दी से जल्दी आपकी प्रिपरेशन करवा सकें, सिलेबस फिनिश कर सकें। तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें और वीडियोस को शेयर भी किया करें ताकि सभी दोस्तों को इसके बारे में पता चल सके और वो सब भी अपनी प्रिपरेशन कंटिन्यू कर सकें। तो चलिए मूव करते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। व्यायाम शरीर क्रिया वैज्ञानिक स्वीकार करते हैं कि सभी तेज धावक और लंबी दूरी के धावक दौड़ते हैं इस अंग के साथ। बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है और क्वेश्चन को ध्यान से समझिए। पहले बात की जा रही है कि जो साइंटिस्ट हैं वो क्या मानते हैं कि जो तेज धावक होते हैं या लंबी दूरी के धावक होते हैं, स्प्रिंट रेसिंग वाले हों या लॉन्ग डिस्टेंस रनिंग वाले एथलीट्स हों, तो वो किस अंग के साथ दौड़ते हैं? तो ऑब्वियसली हृदय। किसके साथ? हृदय के साथ, क्योंकि रनिंग का जो है सीधा इफेक्ट जो होता है वो हृदय से होता है और इन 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 मीन्स की रनिंग का जो है, चाहे वो स्प्रिंट रनिंग हो या लॉन्ग डिस्टेंस रनिंग हो, इनका सीधा प्रभाव हृदय पे पड़ता है। Okay, so let's move to next question. गर्म और ठंडे उपचार का शरीर पर प्रभाव क्या पड़ता है? तो गर्म और ठंडे उपचार का जब प्रयोग किया जाता है इंजरीज के बाद, तो उसका शरीर पे पड़ने वाला प्रभाव क्या होता है? शरीर को साधनों के तापमान में समायोजित करने का प्रयास किया जाता है। Next question, short wave diathermy देने के दौरान उच्च आवृत्ति इलेक्ट्रोमैग्नेटिक ऊर्जा गर्मी में बदल जाती है, निम्न में से किस प्रक्रिया के द्वारा? तो किस प्रक्रिया के द्वारा? कन्वर्जन। इसे किस नाम से जाना जाता है? कन्वर्जन। नेक्स्ट क्वेश्चन, शरीर में इस पदार्थ की कमी से एनीमिया की स्थिति हो जाती है। तो किस चीज़ की कमी से एनीमिया हो जाता है? तो बस हीमोग्लोबिन की कमी से। और साथ ही साथ आपको पता होना चाहिए कि विटामिन बी ट्वेल्व यानी फोलिक एसिड की डेफिशिएंसी से भी एनीमिया हो जाता है। Now it's time for homework. इस क्वेश्चन को स्क्रीनशॉट ले लीजिए और इसका आंसर आप हमें कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइएगा। सो, मिलते हैं जल्दी ही नेक्स्ट वीडियो के साथ। शेयर कीजिए अपने सभी दोस्तों को वीडियो अगर पसंद आया है तो, और लाइक भी कीजिए और अपने व्यूज़ हमें कमेंट बॉक्स में लिख के ज़रूर बताइए।